आप सभी को नमस्कार। 11 फरवरी 2023 के आज हम current affairs को स्टडी करेंगे। हमारे पास पहला क्वेश्चन है, when national deworming day 2023 is celebrated. तो हर वर्ष 10 फरवरी को हम इस दिवस को मनाते हैं। इसके अंदर जो स्कूली बच्चे होते हैं उनको मेडिसिन्स दी जाती है कि उनके जो छोटे-मोटे इन्फेक्शंस हैं या छोटे-मोटे बैक्टीरिया उनके पेट में या उनके शरीर में हैं उन्हें ख़त्म किया जा सके। तो प्री स्कूल चिल्ड्रंस को ये दिया जाता है एज 1 से लेके 19 तक, 10 फरवरी नेशनल डीवॉर्मिंग डे। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, वर्ल्ड पल्सेस डे कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड पल्सेस डे मनाया जाता है एवरी ईयर टेंथ ऑफ फरवरी को। हर वर्ष 10 फरवरी को वर्ल्ड पल्सेस डे मनाया जाता है और इस बार की थीम है pulses for a sustainable future. Next question है हमारे पास, when world day of the sick people is celebrated. तो ये मनाया जाता है हर 11 फरवरी को, इसको यूएन मनाता है और इस बार की थीम है illness is a part of our human condition. Next question है, when international day of women and girl in science is celebrated. इसे मनाया जाता है हर 11 फरवरी को। तो ये थे दिन एवं दिवस जो महत्वपूर्ण थे। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, India Supreme Court is now back to its full strength of dash with the elevation of 2 high court justice to the apex court. The last time the apex court was at full strength was in September November 2019. साल 2019 के अंदर सितंबर और नवंबर के महीने के अंदर सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो जजों की संख्या थी वो बिल्कुल निपुण थी। आपसे ये पूछा जा रहा है कि इस समय जो सुप्रीम कोर्ट है उसमें मैक्सिमम जो जजेस हैं वो कितने हैं। तो अब जो है स्ट्रेंथ जो है पूरी हो चुकी है 34, जिसमें 33 हमारे जजेस हैं और 1 होते हैं हमारे सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस। तो 2 जजेस हैं हमारे, एक थे इलाहाबाद हाई कोर्ट के chief justice justice Rajesh Bindal ji और अरविंद कुमार जो चीफ जस्टिस थे गुजरात हाई कोर्ट के, इन्हें अब भेज दिया गया है सुप्रीम कोर्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which government to roll out fifth dose of COVID-19 vaccine to all citizen aged 18 and above. हाल ही के अंदर ऑस्ट्रेलिया ने अपने यहाँ पर 18 वर्ष तक के लोगों को कोविड की पांचवी वैक्सीन लगाना शुरू कर दिया है। प्रधानमंत्री हैं ऑस्ट्रेलिया के एंथोनी एल्बनीस। और वहीं अगर हम बात करें अब तक फरवरी के महीने के अंदर ये क्यों इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट था ऑस्ट्रेलिया। सबसे पहले वह अपने यहाँ से जो क्वीन की जो फ़ोटो होती है उनके बैंक नोट के ऊपर उसे हटाया जा रहा है। ग्राम रेड जो हमारे हॉकी के कोच थे वह ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते थे, लेकिन वह अपने पद से इस्तीफा दे चुके हैं। और हाल ही में जनवरी के अंतिम दिनों के अंदर एक रेडियो एक्टिव कैप्सूल गुम गया था जो अभी मिला है अब जाकर ऑस्ट्रेलिया के वेस्टर्न पार्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, which country to host 108 Buddhist pilgrim from South Korea? तो इसे भारत कर रहा है। वहीं बात करें अगर हम साउथ कोरिया की, तो साउथ कोरिया की जो कैपिटल है वो है सियोल, करेंसी है वॉन, राष्ट्रपति का नाम है यून स्युक योल और इसका जो ऑफिशियल नेम है वो है Republic of Korea. Next question है, where has the sculpture park have been inaugurated? तो हाल ही के अंदर दिल्ली सरकार ने इसे इनॉग्रेट करा है। और बात करें दिल्ली की विधानसभा की सीटें 70 हैं, 7 सीटें लोकसभा की, 3 सीटें राज्यसभा की एवं 11 डिस्ट्रिक्ट हैं। बात करें चीफ मिनिस्टर की श्री अरविंद केजरीवाल जी एवं लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं यहाँ पर विनय कुमार सक्सेना जी। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, भारत का पहला इग्लू रेस्टोरेंट कहाँ पे खोला गया है? तो ये खोला गया है जम्मू कश्मीर के डिस्ट्रिक्ट गुलमार्ग के अंदर। और वही बात करें जम्मू कश्मीर में डिस्ट्रिक्ट्स हैं 20, असेंबली की सीटें 114, लोकसभा 5, राज्यसभा 4 और वहीं उनके एडमिनिस्ट्रेटर का नाम है मनोज सिन्हा। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, काफ़ी महत्वपूर्ण है, हाल ही के अंदर 5.9 मिलियन टन का लिथियम भारत के किस शहर या राज्य में पाया गया है? तो यह पाया गया है जम्मू कश्मीर के अंदर। ये बहुत बड़ी सफलता थी और जम्मू कश्मीर के अंदर इसे अभी पाया गया है लिथियम को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्वेश्चन है, which bank will start the pilot project to launch QR code based coin vending machine? तो इसको जो है आरबीआई कर रहा है। वहीं अगर हम आरबीआई की बात करें तो साल 1935 में 1 अप्रैल को यह बैंक बना था। साल उन्नीस सौ उनचास में भारतीय सरकार ने इसका नेशनलाइजेशन कर दिया। वहीं बात करें गवर्नर की तो गवर्नर का नाम है श्री शक्तिकांत दास जी और वहीं यहाँ पर 4 डिप्टी गवर्नर हैं, T Ravishankar, M Rajeshwar Rao, M D Patra एवं एम के जैन।
अगला क्वेश्चन है, अभी भारत सरकार के मंत्री ने पार्लियामेंट में बताया है कि भारत के अंदर इस वक्त कितने न्यूक्लियर रिएक्टर संचालित हैं। तो इस समय 22 न्यूक्लियर रिएक्टर भारत के अंदर संचालित है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही के अंदर किस यूपीआई पेमेंट ऐप ने क्रॉस बॉर्डर पेमेंट को एक्सेप्ट करा है? तो उस ऐप का नाम है फोन पे। अगला क्वेश्चन है, भारतीय ऐप वह कौन सा है जिसने क्रेडिट कार्ड को सपोर्ट करा है यूपीआई के लिए? तो उस ऐप का नाम है मोबीविंक। अगला क्वेश्चन है, which country declare state of disaster over electricity crisis. हाल ही के अंदर साउथ अफ्रीका की सरकार ने अपने वहां पर बिजली की कमी से इसको स्टेट डिजास्टर घोषित करा है। बात करते हैं अगर हम साउथ अफ्रीका की, तो इनके राष्ट्रपति का नाम है सिरिल रामाफोसा। इनकी तीन कैपिटल्स हैं, एग्जीक्यूटिव कैपिटल है प्रिटोरिया, केपटाउन इनकी लेजिस्लेटिव कैपिटल है, वहीं ब्लूमफोंटेन इनकी जुडिशियल कैपिटल है। और अगर हम वही बात करें इनकी करेंसी की, तो इनकी करेंसी है द साउथ अफ्रीकन रैंड। अगर आपको पता होगा ये न्यूज़ में साउथ अफ्रीका इसलिए भी था क्योंकि 15वीं ब्रिक्स की मीटिंग डरबन में होने जा रही है। हाल ही के अंदर महिलाओं का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2023 का कहाँ शुरू हुआ है? तो यह भी शुरू हुआ है साउथ अफ्रीका के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। कहते हैं shares of Google parent company Alphabet, उनको 100 बिलियन की मार्केट कैपिटलाइजेशन उनको लॉस हो गया है after AI search chat bot malfunction करने लग गया। उस चैट बॉट का नाम पूछा जा रहा है, तो उसका नाम है बार्ड चैट बॉट। और ये माइक्रोसॉफ्ट का जो चैट जीपीटी है उसको खिलाफ इन्होंने चालू करा है, बट अभी इनको बहुत लॉस हुआ है। 100 बिलियन का मार्केट वैल्यू इनकी घट गई है गूगल की। और अगर हम वही बात करें चैट जीपीटी क्या है, तो आप पीडीएफ में दिए गए लिंक पर इस पर क्लिक करेंगे और मात्र एक मिनट के अंदर आप समझ जाएंगे कि चैट जीपीटी क्या है। वही बात करते हैं अगर हम गूगल की, तो गूगल साल 1998 में बना था। इनके फाउंडर थे लैरी पेज और सर्जी ब्रिन। कैलिफोर्निया में इनका हेडक्वार्टर है। सुंदर पिचाई सीईओ हैं, रुथ फॉरवर्ड सीएफओ हैं, थॉमस क्यूरियन ये सीईओ हैं गूगल क्लाउड के, और इनकी जो पेरेंट कंपनी है उस कंपनी का नाम है अल्फाबेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही के अंदर वह कौन सा बॉलर है जिसने 450 टेस्ट विकेट ले ली हैं? तो इनका नाम है रविचंद्रन अश्विन। जो सबसे पहला रिकॉर्ड है वो है मुथैया मुरलीधरन जो श्रीलंका के हैं, और जो सेकंड फास्टेस्ट बॉलर है बन गए हैं वो बन गए हैं रविचंद्रन अश्विन।
हाल ही में सलमान रुश्दी जी की नई किताब आई है, इस किताब का नाम क्या है? इस किताब का नाम है विक्ट्री सिटी। और वहीं अगर हम सलमान रुश्दी जी की इस किताबों की बात करेंगे तो यह सारी किताबें हैं जो इनकी इंपॉर्टेंट है। Midnight Children, the Satanic Verses, Shame, Fury, Grimes, the Sound Beneath Her Feet, the Moor's Last Sigh, ये सारी किताबें सलमान रश्दी जी की हैं जो पेपर के लिहाज से काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। धन्यवाद।